नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो बेटा सभी? अच्छे हैं ना? बेटा, आज हम करेंगे पार्ट नंबर दो के प्रश्नोत्तर, ठीक है? तो आपने नोटबुक में सबसे पहले दिनांक, दिन और फिर पार्ट दो प्रश्नोत्तर, ठीक है बेटा? तो प्रश्न नंबर एक है हमारा, श्रेष्ठ मनुष्य के आचरण के विपरीत क्या है? यानी कि आचरण होता है बेटा व्यवहार, हमारा व्यवहार, जो श्रेष्ठ मनुष्य होता है उसके व्यवहार के विपरीत क्या है? यानी कि विषम परिस्थितियों में कायरता दिखाना। अगर कोई कठिन परिस्थितियाँ, कोई मुसीबत आ जाती है तो उसमें अगर कोई मनुष्य कायरता दिखाता है, यानी उससे भागता है, तो श्रेष्ठ मनुष्य के आचरण के विपरीत है। तो क्या उत्तर आएगा बेटा? विषम परिस्थितियों में कायरता दिखाना श्रेष्ठ मनुष्य के आचरण के विपरीत है, ठीक है। अगला प्रश्न है, एक जन्म में जीवात्मा किस किस प्रकार के शरीर प्राप्त करता है? जो जीव आत्मा है बेटा, वो कैसे कैसे शरीर प्राप्त करता है? तो एक जन्म में जीवात्मा बाल, युवा और वृद्ध शरीर प्राप्त करता है। सबसे पहले बाल, फिर युवा होता है और फिर वृद्ध, ठीक है। अगला प्रश्न है, सांसारिक परिवर्तन में एक क्षण में कौन कौन से परिवर्तन की बात की गई है? तो कहा गया है कि सांसारिक परिवर्तन में एक क्षण में, यानी एक ही पल में अमीर से गरीब होने की बात कही गई है। यानी एक क्षण में तो मनुष्य अमीर होता है और अगला ही क्षण ऐसा आता है कि वो गरीब हो जाता है। फिर है काम, क्रोध और मोह, इनका क्या करना चाहिए? तो उत्तर आएगा बेटा, काम, क्रोध और मोह को त्याग देना चाहिए, यानी छोड़ देना चाहिए, ठीक है। फिर है किस प्रकार के भाव से कर्म करने पर मनुष्य को पाप नहीं लगता? तो हम कैसा भाव रखें कि हमें पाप ना लगे? हम यह सोचें कि सुख दुख, लाभ हानि, जीत हार सब भगवान के हाथ में हैं। जो ये सब चीज़ें हैं बेटा, ये सब भगवान के हाथ में है। अगर हम ऐसा भाव रखेंगे, ऐसे भाव से कर्म करने पर मनुष्य को पाप नहीं लगता, ठीक है बेटा। तो ये सारे प्रश्न उत्तर आपने अपनी नोटबुक में बहुत सुंदर हैंडराइटिंग में लिखने हैं, ठीक है बेटा।